मुझेफ़पुर जिले के बंदरा परखंट के सीव सक्तिधाम बरियारपूर मोहनपूर में बुधवार को धर्मादा कमीटी के तत्वधान में पांच दिवसी महा सिवरातरी यग महोतसब की सुरुवात हुई महोतसब के पहले सत्र में बुधवार को बाबा बुधेश्वर नाथ महादेव का रुदराभी सेके बम हनुमान आराधना से सीव सक्तिधाम का महौल पूरे तरीके से भक्ति में हो गया अस्थाने कलाकारों के द्वारा संगीत में हनुमान आराधना कार्जकरम किया गया कई घंटे तक रुदराभी सेक महायग आयोजित किया गया इसे दोरान हवन यग भी आयोजित किया गया जिसमें छेतर के सरधालवू ने भाग लिया धर्मादा कमीटी के अध्यक्ष बीमल कुमार सिंग ने से दोरान बताया कि सिव सक्ति धाम में छेतर वासियों के सहयोग से 37 अधिवेशन इस बार किया जा रहा है इस अधिवेशन के अंतरगत इस साल भी पांच दिवसिये कार्जकरम का योजन किया गया है जिसमें यग की सुरुवात रुदराभी सेक एबम हनुमान आराधना से आज की गई गुरुबार को 24 गंटे की संगीत में अखंड सीव महामंत्र अश्टरियाम की सुरुवात होगी सुक्रवार को अश्टर जाम पूर्णाहुती के बाद रातरी में महासरिंगार एबम संगीत में एबम जहांकी युगत सी बिवाह महसब का योजन किया जाएगा सनिवार को दिन में संगीत सम्मेलन तथरातरी में जै मातादी जागरन गुरूप के द्वारा भावे जागरन कार्जगरम किया जाएगा रभीवार को अस्थानिय महिलाओं के द्वारा चोठारी महसब भी मनाया जाएगा यग के बिभिन गतिविधियों में सरधालू बढ़ चड़कर हिस्सेदारी निभा रहे हैं यग के दोरान कमीटी के उपाध्यक्ष कौसल किसो ठाकुर, सीताराम सिंग, रमेश ठाकुर, नरायन गीरी, अजीत सरन, रागवेंदर ठाकुर, संजीब ठाकुर, गंधीर जा, कुंदन जा, गोलुगीरी, हरियोम जा, अखिलेस गीरी, पंचाज समीती सदस्या, निर्मला देवी सहित दरजनों गरामीन भी सक्रिय दिखे, वहीं मतलूपुर बावा खगेश्वरनात मंदिर में भी सिवरात्री महुतसब को लेकर धार्मिक आयोजन सुरू कर दिया गया है, इस मौके पर दोनों जगों पर मेला भी आयोजित किये गये हैं, उधर सक्रिमन देश्वर अस्थान मंदिर में भी महासिवरात्री महुतसब की आयोजन सुरू किये गये हैं,